तो जैसे ही एग्जाम पास आता जा रहा है, स्टूडेंट का सबसे ज़्यादा मैसेज आ रहा है कि सर GATE एग्जाम एक वीक और बचा है, तो बताइए कि हम इतना स्ट्रेस ले रहे हैं, इतना स्ट्रेस ले रहे हैं, ना तो हम पढ़ पा रहे हैं, ना तो हम सो पा रहे हैं, मतलब कुछ नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। अब ऐसे में क्या करें? देखो, पहले बात तो है कि आपका इस चीज का कारण, मेन कारण है आप रिजल्ट पे फोकस्ड हो। मतलब आपका दो तीन महीना बाद जो रिजल्ट आएगा आप उसका चिंता अभी कर रहे हो, ये नहीं सोच रहे हो कि हमें जैसे सचिन तेंदुलकर बनना है। मतलब जैसे सचिन तेंदुलकर को मैं इसलिए इतना ज़्यादा प्रायोरिटी देता हूँ, इसलिए इतना ज़्यादा मैं उनका जो थ्योरम है उसको अप्लाई कराता हूँ, क्योंकि वो एक आदमी है जैसे उसको हाफ सेंचुरी मारना हो, सेंचुरी मारना हो, उसको चाहे डबल सेंचुरी मारना हो, कभी भी उससे पहले स्लो नहीं होता है। मतलब ऐसे होगा कि जब जब other than that other than Sachin Tendulkar, आप सोचिए कोई भी प्लेयर है, जैसे उसको हाफ सेंचुरी दिखता है, अरे मेरा फोर्टी बन गया, आप स्लो हो जाएगा, फिर धीरे धीरे मारता रहेगा कि किसी हालत में मेरा पचास पार हो जाए, मैं हाफ सेंचुरी किया हूं, ये, ये सोचने के लिए। ये बहुत गलत चीज़ है। आपको इसमें फोकस नहीं करना है कि मेरा कितना स्कोर बन रहा है। सचिन कभी वो नहीं फोकस किया कि मेरा नाइन्टी बना है, ट्वेंटी बना है, कि मेरा नाइन्टी नाइन बना है, वो कभी नहीं फोकस किया। वो सिर्फ फोकस किया जो बॉल आ रहा है सिर्फ उसमें, जो बॉल आ रहा है सिर्फ उसमें। तो आपको क्या करना पड़ेगा, फोकस उसमें करना पड़ेगा कि जो अभी आपके पास है उसके पहले कितना बॉल आपने मारे थे, कितना उसमें मार आ, स्कोर मिला है, उसके बाद में कितना बचा है, ये सब नहीं सोचने का है। अब थोड़ा सा इसको बायोलॉजी को समझा जाए कि ऐसे स्ट्रेस क्यों आ रहा है, ठीक है। इसमें थोड़ा बायोलॉजी को समझ जाएंगे तो आपको इसको मैनेज करने में थोड़ा इजी रहेगा। जब भी हमारा ब्रेन कभी भी कोई भी डेंजर सेंस करता है, कुछ भी टाइप का डेंजर जो आपने सेंस कर रहा हो, एक हफ्ते बाद मेरा GATE एग्जाम है, वो एक डेंजर सेंस कर रहा हो, डेंजर सेंस करता है। सेंस करने के बाद हमारा ब्रेन के अंदर एक एमीडाला ग्लैंड है, एमीडाला एक ग्लैंड है, वो एक हाइपोथैलेमस ग्लैंड को बोलता है कि भाई हमारा डेंजर आ रहा है, कुछ कर। हाइपोथैलेमस बोलता है पिट्यूटरी ग्लैंड को, वो सारे ब्रेन के अंदर है। एमीडाला बोला हाइपोथैलेमस को, हाइपोथैलेमस बोला पिट्यूटरी ग्लैंड को, पिट्यूटरी सीधा भेजा उसका सिग्नल एड्रेनालिन ग्लैंड को कि अब तो तेरा टाइम आ गया, अब तुझे रिलीज करना है दो चीज, एक एड्रेलान, एड, एड्रेनालिन और एक होता है कॉर्टिसोल।
एक कॉर्टिसोल, एक एड्रेनालिन। जो एड्रेनालिन आता है वो ब्लड का फ्लो बढ़ा देगा, और जैसे ब्लड का फ्लो बढ़ाएगा हार्ट का जो है रेट बढ़ेगा, हार्ट का रेट बढ़ाएगा तो ब्लड का फ्लो बढ़ जाएगा। एंड जो कॉर्टिसोल है वो ग्लूकोज लेवल बढ़ा देगा सो दैट एनर्जी ज्यादा रिलीज हो। अब जब भी कोई डेंजर हम करते हैं तो उसके चक्कर में हमारा क्या होता है, जो आपका एड्रिल एड्रीनालिन है वो क्या कर रहा है, वो हमारा ब्लड फ्लो बढ़ा रहा है, वो हमारा इनहेंस रिफ्लेक्ट मतलब जैसे बहुत जल्दी हाथ पैर चलना शुरू हो जाएगा। उसके साथ साथ हमारा क्या होता है वो ग्लूकोज लेवल बढ़ा दिया, तो उसको क्या होता है कि वो तुरंत जो डेंजर सेंस किया तो उसका आपका बॉडी को थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालने का मदद कर दिया। लेकिन ये लॉन्ग टर्म तक नहीं चल सकता और ये बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब एक हफ्ते बहुत लॉन्ग टाइम है और वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आप ले रहे हो, तब जाके दूसरा इसका डिफिकल्टीज पैदा हो जाएगा, क्योंकि कब तक तुम्हारा बॉडी ये हाइपर हाइपर मतलब पोजीशन में रहेगा, क्योंकि आप तो नॉर्मल पोजीशन में हो नहीं। तो जैसे आप ज़्यादा करोगे ये बहुत देर तक चलेगा, बहुत ज़्यादा टेंशन ले लोगे तो आपका डिफिकल्टी इन फोकसिंग, आप फोकस ढंग से नहीं कर पाओगे जो आपके साथ हो रहा है। टेंशन आएगा, nervousness आएगा कि क्या होगा क्या होगा क्या होगा, nervousness भी आएगा, टेंशन भी आएगा, उससे हेडेक पैदा होगा, जो आपका ज़्यादा अगर ये चलता रहा तो हेडेक पैदा होगा एंड सबसे ज़्यादा दिक्कत होगा आप सो नहीं पाएंगे। तो ये सारे प्रॉब्लम उससे आता है। आप बोला सर ये चीज़ तो होता जा रहा है, हमारा बॉडी मतलब ब्लड फ्लो बढ़ गया, सब हो गया, तो आप हार्ट को स्लो कैसे करें? अब आपका जो काम है कि भाई हार्ट को स्लो करें तो हमारा ब्लड फ्लो स्लो हो जाएगा, कैसे करें सर? उसके लिए हमारा ऋषि मुनि जो इंडिया है, इंडिया का जो हमारा ऋषि मुनि है, वो लोगों ने इतना काम करके गया इसके ऊपर कि हम उनका अगर फॉलो करें दैट इज सफिशियंट. बोला जोर से सांस लो, सांस छोड़ो, जोर से सांस लो, सांस छोड़ो, ऐसे अगर आपने 10 बार भी कर लिया आपका हार्ट बीट बहुत सारा कम हो जाता है, आपका स्ट्रेस लेवल कई गुना कम हो जाता है। तो पहले क्या करना पड़ेगा कि जैसे ही आपको लगता है कि थोड़ा सा मैं टेंशन में आ रहा हूं, तो उसमें बीच बीच में क्या करना है, बहुत बहुत ही ज्यादा मतलब बहुत ही मतलब सांस जो है बहुत ही धीरे धीरे जोर से लेना है और धीरे से छोड़ना है, जोर से लेना है, धीरे से छोड़ना है। ऐसे करते करते आपको 8-10 बार कर लेंगे तो आपका जो हार्ट रेट है वो कम हो जाएगा। हार्ट रेट कम होने से आपका ब्लड फ्लो जो चल रहा था बहुत तेज चल रहा था वो कम हो जाएगा, उससे काफ़ी हद तक ये प्रॉब्लम कम हो जाएगा। दूसरा होता है कि जैसे ही आपको नींद नहीं आ रहा है, तो मैं ये बोलता हूं कि नींद नहीं आ रहा है पढ़ते रहो। जब नींद नहीं आ रहा है आप जबरदस्ती सोने का कोशिश करते हो, दिक्कत तब पैदा होता है।
दूसरा होता है कि कुछ ना कुछ एक्सरसाइज करो। मतलब ऐसा होता है कि नींद ना आने का कारण कि आपने पूरा 24 आवर बैठ गए तो बॉडी का जो एनर्जी है जो आपका बॉडी के अंदर में रह गया वो अच्छा से रिलीज नहीं हुआ, इसलिए कुछ ना कुछ एक्सरसाइज करना पड़ेगा जो आपको अच्छा लगे। फ्री हैंड एक्सरसाइज कर लो, ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा कुछ भारी सामान उठाना है, आप थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करो तो सो दैट हमारा जो है ये एंग्जाइटी रिलीज होता है, उसमें आपका जो ये लेवल है मतलब एनर्जी लेवल, एनर्जी है वो थोड़ा सा कम होता है। उसके चक्कर में आपका क्या होगा कि रिलीज हो जाएगा एनर्जी, एनर्जी होने से आपका स्लीपिंग कंडीशन ठीक से आ जाएगा, ठीक है। दूसरा एक बहुत बड़ा रिसर्च हुआ था कि एक रूम में अगर आप अकेले बैठे हो तो आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ता जाएगा। तो ये सिंपैंजी के ऊपर टेस्ट किया था कि उसको एक रूम में रख दिया गया था, रखने के बाद जब बहुत देर तक उसको एक रूम में रखा, खाली अकेले को रख दिया, जब उसका यूरिन सैंपल टेस्ट किया गया, भर भर के उसमें स्ट्रेस हार्मोन मिला, स्ट्रेस का ये सब सारे मिला। देख के लोगों ने देखा कि ये सोशलाइजिंग होने से कम होता है। मतलब क्या होता है, जैसे आपका टेंशन आ रहा है तो आप कोई ऐसा लोगों से बात करो जो टेंशन ना दे, ठीक है, ऐसा लोगों से बात करो जिस जो टेंशन ना दे। तो आप हो सकता है कि आपके पास हो, हो सकता है दूर हो तो फोन में बात कर सकता हो, इससे ज़्यादा टाइम नहीं है, कम टाइम के लिए भी करेंगे तब भी स्ट्रेस रिलीज होगा। सोशलाइज करने से भी थोड़ा स्ट्रेस रिलीज होता है। दूसरा बात हो रहा है कि आपको जब मैं बोला कि आप टेंशन छोड़ दो, क्या होने वाला है बाद में, क्या होगा उसका कोई बात नहीं करना है। अभी जो मैंने आपको बोला हूं कि आपको 2-3 बंडल जेरोक्स पेपर खरीदना है एंड उसके बाद लिखते रहना है, फेंकते रहना है। और सर कैसे ना, उसके लिए मैंने अभी भी क्लास कराया था, अभी भी मैंने 2 सब्जेक्ट कंप्लीट किया रिवीजन किस तरह से करना है, उसके लिए मेरा इस स्प्रेडशीट में जाना है एंड स्प्रेडशीट में जाने के बाद ये हमारा एफ ए सीरीज है, ठीक है। ये आपका दिस इज फॉर मतलब जो कैंडिडेट है, जो अगर आपने सब्सक्रिप्शन लिया तब भी होगा और अगर सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तब भी होगा, क्योंकि फॉर ऑल स्टूडेंट मैंने बनाया हूँ। इसमें क्या है कि जैसे रिवीजन फॉर gate 2024 है, कंप्लीट प्रोडक्शन आपको 4 घंटे में करा दिया गया, कंप्लीट सोम 4 घंटे कोशिश किया तो पर 6 घंटे लगा। इसमें क्या होगा, लिखते रहो और फेंकते रहो, लिखते रहो और फेंकते रहो। अगर ऐसे आप करोगे तो आप देखोगे आ, पूरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग, पूरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग 40 आवर्स के आसपास में पूरा ऐसे लिखा जा सकता है। तो आप टेंशन ले रहे हो कि मैं पढ़ पाऊंगा नहीं पढ़ पाऊंगा, कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, वो टेंशन भी खत्म हो जाएगा और आपका जो है पढ़ने का जो लग रहा है कि होगा नहीं होगा, कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, ये सब सारे लोचे ही खत्म हो जाएगा। क्योंकि अभी भी आप अगर कोशिश करोगे पूरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग 2 बार अभी भी लिख सकते हो, इतना टाइम अभी भी अवेलेबल है।
<laughs> ठीक है, पूरा दो बार लिख जाएगा, पूरा दो बार रिवीजन हो जाएगा यूजिंग दिस मेथड। बट ये जो मेथड है आपको एक कोई करना पड़ेगा, एटलीस्ट एक दो कर लो यहाँ से, तो आपके साथ मेरे साथ कर लो, करने के बाद देखोगे रिकॉर्डेड है इसमें, जैसे ही करोगे तो आपको पता चल जाएगा हाउ टू डू दैट। इसके बाद आप फटाफट फटाफट अपना नोट खोलो और इस तरह से रिवीजन करते रहो, इस तरह से रिवीजन करते रहो। 40 आवर्स, मतलब 40 आवर्स अगर 10 घंटे पर डे करे तो 4 दिन में एक बार रिवीजन हो जाएगा, तो 8 दिन में दोबारा रिवीजन हो जाएगा, पूरा के पूरा सब्जेक्ट दोबारा रिवीजन हो जाएगा। लेकिन आप क्या करते हो कि क-, पूरा आंखों से पोछा लगाते हो, पूरा पे-, पेज पलटते जा रहा है, दिमाग में कुछ नहीं रह रहा है, जितना जल्दी पढ़ रहा है उतना भूल रहा है, तो ये दिक्कत होगा। अभी जो लास्ट मोमेंट में ये दिक्कत होता है, इसके लिए बड़े सिलेबस को एट-, अटैक करने का तरीका ये है कि आपका उस, उसको जो ब्रेन में कमांड जा रहा है, लिख रहे हो, उसके बाद देख रहे हो, उसके बाद उसको लिखने के बाद बन रहा है, तो ये सब सारे आपका आँख, कान, हाथ, पैर सब इकट्ठा जब काम करेगा तो वो चीज़ याद रहता है। और अगर ऐसे आंखों से सिर्फ देखते जाओगे तो याद भी नहीं रहता। हाँ, दूसरा बात है कि अगर बोल बोल के करो और अच्छा होता है। जैसे आपने कुछ फॉर्मूला लिख रहा है कि आपका P one V one equal to P two V two, P one V one by T one equal to P two V two by T two, ऐसे अगर बोल बोल के लिखे, लिखते भी रहे, बोल बोल के लिखते रहे तो और इफेक्टिव होगा। ठीक है, जैसे मैंने बोल बोल के करता हूं ऐसे आप भी बोल बोल के करते रहो तो उससे और इफेक्टिव होगा। तो इसलिए टेंशन नहीं लेने का, खुश रहने का और एग्जाम सेंटर में जाके सचिन तेंदुलकर बनने का। मतलब जो क्वेश्चन देखा, जो बॉल आया, सिर्फ उसमें फोकस करे, उसके पहला वाला में नहीं, उसके बाद वाला में भी नहीं। ठीक है, और कितना मा-, ये म-, मतलब हमारा, अ, रन बना है, कितना मेरा स्कोर बना है, वो भी नहीं सोचना है। एग्जाम सेंटर में और कुछ नहीं सोचना है। और दैट इज द थिंग जो सचिन तेंदुलकर को सचिन तेंदुलकर बनाया कि वो सिर्फ उसी बॉल में फोकस करता है जिसको जो आ रहा है सामने, उसके पीछे क्या हुआ था, कितना स्कोर मिला था, कुछ भी नहीं सोचता है। तो दैट इज द थिंग। तो आप अगर ये फॉलो करेंगे एग्जाम सेंटर में तो ये गारंटेड है कि ना तो एग्जाम सेंटर में टेंशन आएगा, ना तो इसमें आएगा। दूसरा बात हो रहा है फूड ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे कुछ बंदे कल बोल रहे थे, तो जो नारियल पानी होता है that is very good for, uh, our, uh, इस सिस्टम, सिस्टम को बहुत अच्छा से इनहेंस करता है। तो इसके लिए अगर आपका अवेलेबल है, बट वो जनरली हम जो बाहर में देखता है बंगाल छोड़ के, वो लोग क्या करता है, बहुत अंदर में जो नारियल हो गया, सफ़ेद सफ़ेद एकदम हो गया, उसको पिला, पिलाता है, उससे कुछ फायदा नहीं होगा। फायदा होता है जो जिसमें नारियल जस्ट थोड़ा सा हुआ, नहीं तो हुआ ही नहीं। तो ऐसे नारियल पानी पीते रहो और पढ़ते रहो, टेंशन फ्री होके, कोई टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। आप जो है आप करते कर, कर जाएंगे। और दूसरा जो जुगाड़ बताया कि हम वो फॉलो करें वन बाई वन, ठीक है। टेंशन नहीं लेने का, मंडल का बात है, खुश रहे, अपना काम करे, बाकी दुनिया में छोड़ दे, जो होना है वो होके रहेगा। और गेट फोड़ना है, गेट फोड़ के आओगे, टेंशन लेके नहीं फोड़ सकते, टेंशन फ्री होके फोड़ेंगे तो हो जाएगा। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, खुश रहो।